Hello hello, one two four one two four. Hello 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 hello. Hello hello hello. Hello hello hello. Done. Hello students, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बढ़िया, मैं भी यहां पर मजे में। बच्चों, हम लोगों के पास जो सामने अब खड़े हैं वो हैं सितंबर के एग्जाम, और सारे बच्चों ने इसके रिवीजन तय स्टार्ट कर दिए हैं। तो एक ना बहुत ही कॉमन क्वेश्चन इस टाइम पे ये रहता है कि सर रिवीजन हम किस तरीके से करें, क्योंकि थोड़ा कहीं ना कहीं थ्योरी कैसे रिवाइज करें, न्यूमेरिकल कैसे रिवाइज करें, ये परेशानी चल रही है कहीं ना कहीं। तो बच्चे इसमें घिर जाते हैं कि आखिर स्ट्रेटजी क्या बनाएं, जैसे कितने घंटे पढ़ें और किस सब्जेक्ट को किस तरह से तैयार करें, उठाए कैसे, चीज़ें याद नहीं आ रही हैं। तो उन सब का सॉल्यूशन आज हम लेकर आए हैं। और ये जो मैं आपको बताने वाला हूँ ये वो बच्चों की, इसमें मेरा अपना कुछ नहीं है, बल्कि बच्चे खुद बताते हैं कि भाई किस तरीके से रिवीजन करें। वो रिवीजन मैं आपको बता रहा हूँ जो स्टूडेंट्स ने बताया है और उनको सक्सेस मिली है, उनके रिवीजन को हम लोग लेके चल रहे हैं। पहले देख लेते हैं। गौरंग कह रहे हैं हेलो सर, हेलो बेटा। जे कह रहे हैं good evening, good evening. Tejpal कह रहे हैं hello sir, hello. Rising star कह रहे हैं मेरे सर मेरे पेपर अभी ख़त्म नहीं हुए हैं, ओके। अनीश कह रहे हैं हेलो सर, हेलो बेटा। तेजपाल सीए फाइनल में आ गया, यही बताने आया हूँ लाइव में, अब फाइनल का भी आपसे ही पढ़ना है। तेजपाल कॉन्ग्रेचुलेशंस बेटा। और hi sir, sir mental exhaustion हो रहा है, क्या करें? ठीक है, मेंटली एग्जॉस्ट हो रहे हैं। और एलडीआर से 53 आए हैं तेजपाल के, बहुत बड़े बेटा। Monu Agarwal hello sir, hello बेटा। पीयूष हेलो, वरुण हेलो। हर्षित कह रहे हैं आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, थैंक यू बेटा। और शैलूम हेलो, हेलो बेटा। पीयूष हेलो बेटा, मैं एकदम बढ़िया। आरटीपी एमटीपी कब तक आएंगे? आरटीपी तो आ चुकी है, आरटीपी की वीडियो एक दो दिन में अपलोड कर देंगे हम। और फाइनल में कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाते हो सर? बेटा नेक्स्ट ईयर स्टार्ट करेंगे एफएम। शेड्यूल नहीं बन पा रहा कृष्णा का। सीए स्टूडेंट नमस्ते बेटा। Prakshit hello, Jaswinder hello, good evening. Monu कह रहे हैं आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, थैंक यू बेटा। सार्थक ठीक है जी। अब हम लोग अपना बड़ा सिंपल सी एक स्ट्रेटजी हम बना के चलते हैं जिसमें आप बड़े मजे से रिवीजन कर सकते हैं। एक मिनट, किसी बच्चे का कोई इसमें क्वेश्चन तो नहीं है? सर आपसे कॉस्ट फास्ट ट्रैक एफएम रेगुलर पढ़ता हूँ, मजा आ गया हर्षित, वेरी गुड बेटा। सर आपने एफएम कॉस्ट बहुत ईजी बना दिया है, दोनों में बहुत मजा आ रहा है, वेरी गुड। सर 3 नंबर से रह गया, बहुत अफसोस है, ठीक है कोई बात नहीं, इस बार हो जाएगा। हाँ जी, एक बच्चे पूछ रहे हैं बूस्टर बैच आएगा कि इस बार सितंबर का? सितंबर में नहीं आएगा, अभी 2 महीने पहले करवाया था मई में, और कोई चेंज नहीं है, मई वाला सितंबर के लिए फुल्ली एप्लीकेबल है, आराम से आप उससे कर सकते हो। अब देखिए आराम से अब आप लोग बात सुनिएगा कि आखिर रिवीजन स्ट्रेटजी में हम रिवीजन करेंगे कैसे। बहुत ही सिंपल सा तरीका है। सबसे पहले मैं बात करता हूँ न्यूमेरिकल पेपर्स की। मैं ये कह ही नहीं रहा, मोस्ट ऑफ द बच्चों का तो एफएम ऑडिट है इस बार, टू डी है और टू डी देना है दोबारा से, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि आपको कोई भी पेपर देने हैं, फर्स्ट ग्रुप रह गया है, सेकंड रह गया है, जो भी रह गया है, ये स्ट्रेटजी आपकी पूरी तरीके से काम करेगी और इसमें बहुत फास्ट और इफेक्टिव रिवीजन आपका हो जाएगा। तरीका क्या है देखिए, सबसे पहले आपका कोई भी न्यूमेरिकल पेपर है तो उसमें आप क्या करेंगे, मैंने इसमें स्टेप वाइज लिख दिया है और ये मैं Telegram पे शेयर भी कर दूंगा। स्टेप वन है कि आप सबसे पहले जो भी चैप्टर उठाते हैं, जैसे मैं तो कॉस्ट एफएम का बता पाऊंगा, लेकिन आप न्यूमेरिकल में अकाउंट की बात करें, टैक्स को भी हम सेमी न्यूमेरिकल ही मानते हैं, उसकी बात करें, तो सबसे पहले जितने भी कंसेप्ट हैं उस चैप्टर के, आराम से उस चैप्टर के कंसेप्ट पढ़ लीजिए, ठीक है। उसके बाद जितने भी क्वेश्चन हैं, जितने भी क्वेश्चन, सबका ऑडिट कर लीजिए, आंसर बुक साथ में होनी चाहिए। यानी हमने क्या किया होता है, जब हमने क्लास ली होती है तो हम क्वेश्चन के साथ में अपने नोटबुक पे क्वेश्चन को सोल्व करते हैं, तो आप क्वेश्चन देखिए और नोटबुक में उसका आंसर देखिए, आपको लिखकर कुछ नहीं करना। स्टेप वन में आप कुछ भी लिखकर नहीं करेंगे, सीधे आप कंसेप्ट पढ़ेंगे किसी चैप्टर के, उसके बाद में क्वेश्चन देखेंगे, आंसर देखेंगे, क्वेश्चन देखेंगे, आंसर देखेंगे, ऑडिट करेंगे सिर्फ कि हाँ भाई अच्छा इस क्वेश्चन में ऐसा हो रहा है, इसमें ऐसा हो रहा है। <clears throat> अब आपका वो चैप्टर पूरा का पूरा आपके दिमाग में सेट हो चुका है, कंसेप्ट आप पढ़ चुके हो, सारे क्वेश्चन आप देख चुके हो, ठीक है। अब इसमें आपको ध्यान रखना है कि इसमें किसी भी चैप्टर में एक या दो घंटे के बीच में समय लगेगा, इससे ज्यादा समय नहीं लगेगा। तो जी हमारा स्टेप वन हो गया जी, ठीक है जी, हमने सारे के सारे क्वेश्चन देख लिए, उनके आंसर भी देख लिए। अब आप साथ में क्या करेंगे, जब आप क्वेश्चन आंसर देख रहे हैं, ऑडिट कर रहे हैं, उस टाइम पर आपको कुछ क्वेश्चन मिलेंगे जो क्वेश्चन आपको लगेंगे कि यार ये क्वेश्चन अच्छा है, इसकी एडजस्टमेंट अच्छी है और ये एग्जाम में आ सकता है, वो क्वेश्चन आपको सेलेक्ट करने हैं। Step two, select good questions, उन गुड क्वेश्चंस को सेलेक्ट कर लीजिए। तो जैसे एक चैप्टर के अंदर मान लीजिए पचास न्यूमेरिकल है, उसमें से आपको हार्डली लगेगा कि दस क्वेश्चन ऐसे आपको मिलेंगे जो आपको लगेगा कि हाँ इन क्वेश्चन में कुछ अच्छी एडजस्टमेंट है, बाकी तो बेस बिल्डिंग के लिए होते हैं क्वेश्चन या नॉर्मली बनने वाले होते हैं, ठीक है। वो आप दस क्वेश्चन सेलेक्ट कर लीजिए कि वो दस क्वेश्चन है, ठीक है, ये सिलेक्शन हो गया। ये आपके स्टेप वन के साथ ही चलता रहेगा स्टेप टू। इसके बाद में हम आते हैं स्टेप थ्री पर। स्टेप थ्री में आपको सिंपली करना क्या है, do selected questions in writing. ये जो क्वेश्चन आपने सेलेक्ट किए थे, ये जो क्वेश्चन आपने सेलेक्ट किए थे, ये जो दस क्वेश्चन आपने ढूंढे थे, अब आपको इनको राइटिंग में खुद से सोल्व करना है, वो भी एक नई नोटबुक में। तो ये दस क्वेश्चन करने में आपको लगेंगे हार्डली दो घंटे। तो एक से दो घंटे में पूरा चैप्टर का कंसेप्ट देखिए, उसके क्वेश्चन आंसर देखिए, सारे सामने रख के कुछ मत लिखिए। अब आप देखो इसमें हो क्या रहा है, जैसे ही आपने क्वेश्चन पढ़ा, पूरा और उसका आंसर पढ़ा, तो आप जो क्वेश्चन देख रहे हैं आंसर पढ़ रहे हैं, क्वेश्चन देख रहे हैं आंसर पढ़ रहे हैं, एक रिवीजन तो आपका वही हो गया और इसमें आपने लिखा भी नहीं है, तो ये बहुत जल्दी हो जाएगा। तो कंसेप्ट पढ़ के पहले ऑडिट कर लीजिए, एक घंटा दो घंटा, बड़ा चैप्टर होगा तीन घंटे लग जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन पढ़िए, आंसर देखिए, वो पूरा चैप्टर आपके दिमाग में सेट हो चुका है। ठीक है, आप जब पढ़ाई कर रहे थे उस टाइम में आपने सब कुछ लिख लिख कर किया है, तो हर बार पूरा का पूरा लिखने की जरूरत नहीं होती। उसके बाद में आपने साथ के साथ गुड क्वेश्चन सेलेक्ट किए। हमारी बुक में तो लास्ट में फाइनल रिवीजन वाले क्वेश्चन दिए होते हैं, फास्ट ट्रैक के अंदर भी सजेस्टेड रिवीजन होता है और रेगुलर के अंदर मल्टीपल रिवीजन में फाइनल रिवीजन वाला क्वेश्चन सेलेक्टेड है। मान लीजिए आपने कहीं से भी क्लास ली है जिस बुक के अंदर वो सेलेक्टेड क्वेश्चन नहीं है, तो क्वेश्चन देख के पता चल जाता है कि हाँ इसमें दम है और इसमें दम नहीं है। तो जो दम वाले क्वेश्चन है वो हमने सेलेक्ट कर लेने हैं, कर लिए जी। अब उन सेलेक्टेड क्वेश्चंस को राइटिंग में एक नई नोटबुक पर हम लोग लिख लेंगे। अब ये जो हमने नई नोटबुक बनाई है और ये 50 में से 10 सेलेक्टेड क्वेश्चन निकले, जरूरी नहीं है 50 में से 10 ही निकले, हो सकता है 5 निकले, हो सकता है 15 निकले, ये चैप्टर के ऊपर डिपेंड करेगा कि उसमें कितनी वैरायटी के कंसेप्ट आ रहे हैं। तो आपने एक नई नोटबुक पे इन सारे क्वेश्चंस को राइटिंग में कर लेना है। ठीक है जी, राइटिंग में हमने इसको कर लिया। अब ये आपका पूरा चैप्टर फुल फ्लैश रिवाइज हो चुका है। और मैं आपको बता दूं, इस चैप्टर का आपने एक रिवीजन नहीं किया, इस चैप्टर के आपने दो रिवीजन एक ही साथ कर डाले। कैसे? आपने पहले ऑडिट भी तो किया है, तो ऑडिट करने में पूरा चैप्टर आपको रिकॉल हो गया, छोटे छोटे क्वेश्चन भी कवर हो गए, और उसके बाद में बड़े बड़े जो अच्छे क्वेश्चन थे वो आपने राइटिंग में कर लिए। तो ये आपके एक साथ दो रिवीजन होंगे। इसमें बहुत सेट एकदम दिमाग के अंदर बात बैठ जाती है, वो चैप्टर आपका पूरा खत्म हो जाएगा। तो न्यूमेरिकल को आप कैसे उठाएंगे, ये तीन स्टेप हमारे सामने आ गए कि भाई क्या करो, सब पूरे चैप्टर का ऑडिट कर डालो, <clears throat> आंसर सामने रखकर उसके बाद में अच्छे क्वेश्चन को सेलेक्ट करो और फिर सेलेक्टेड क्वेश्चंस को राइटिंग में कर डालो, और नई नोटबुक पे करने और लिख के करना है। अगर लिख के नहीं करोगे ना इन क्वेश्चंस को तो एग्जाम में नहीं लिख पाओगे। ठीक है जी, अब थ्योरी पेपर के अंदर हम कैसे करके चलें, तो थ्योरी पेपर के अंदर आपके पास स्टेप वन में आप सबसे पहले देखो, थ्योरी पेपर में क्या होता है, थ्योरी पेपर में रिटेन करना मुश्किल होता है। कई सारे ऐसे वर्ड आते हैं, सेंटेंसेज आते हैं जो हमें परेशान कर देते हैं। हम गूगल पे देखते रहते हैं इसका हिंदी में मतलब क्या है, इसका दूसरा हम कोई वर्ड यूज कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो आईसीएआई क्या कहता है कि आप अपनी लैंग्वेज इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन नंबर आपको ज्यादा से ज्यादा तब मिलेंगे जब आईसीएआई वाली लैंग्वेज आप इस्तेमाल करेंगे। तो भैया थ्योरी के अंदर पूरी किताब में रट के तो जा नहीं सकता कि मैं एक एक वर्ड रट के चला जाऊं और आईसीएआई वाला लिखाऊं, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि जितना हम पढ़ पाए आईसीएआई वाली लैंग्वेज उसको पढ़ें। मैं आपको बता दूं, आपने किसी भी टीचर से क्लास ली होगी, किसी भी टीचर से, सारे टीचर अच्छे हैं, सब बढ़िया पढ़ाते हैं, आपने जिस भी टीचर से क्लास ली होगी थ्योरी की, उनकी थ्योरी बुक में स्टडी मैट वाली ही लैंग्वेज लिखी हुई होती है, वो उसी को समझाते हैं। तो आप जिस भी से भी पढ़ते हैं, जिस भी ऑथर से आप पढ़ रहे हैं, जिस भी टीचर से आप पढ़ रहे हैं, उनकी बुक्स को आप यूज कर सकते हैं। आप चाहो तो स्टडी मटेरियल को भी पढ़ सकते हो, पर स्टडी मटेरियल के अंदर क्या दिक्कत आती है, स्टडी मटेरियल में ना एक ही बात को घुमा घुमा के 5 बार लिखते हैं ये, और एक एक चीज को समझाने के लिए ना 10-10 पेज भर देते हैं। वहां बच्चा हो जाता है पागल कि इतना सा एक कंसेप्ट है और उसके 10 पेज में वही चीज पढ़े जा रहा हूँ घुमा घुमा कर घुमा घुमा कर। तो जो टीचर्स होते हैं वो क्या करते हैं, उसका कुछ पार्ट काट देते हैं कि भाई ये फालतू पार्ट है, इसकी जरूरत नहीं है ना, बच्चे याद कर सकता है। तो आप अपने टीचर की बुक से ही पढ़ रहे हैं तो पूरा भरोसा करके आप जा सकते हैं, कोई उसमें दिक्कत वाली बात नहीं है। अब थ्योरी पेपर में आप रिवीजन कैसे करेंगे जरा वो देखिए। सबसे पहले क्या करो, पूरे के पूरे चैप्टर को, पूरे के पूरे चैप्टर को फास्ट स्पीड में पढ़ डालो। तो एक बार आप रीडिंग करोगे पूरे चैप्टर की फास्ट स्पीड में, आराम से पढ़ो, अच्छा ये है, अच्छा वो है। जैसे मान लो लो पढ़ रहे हो, अच्छा रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस है, अच्छा ये वाला प्रोस्पेक्टस है, अच्छा ये वाला, बस पढ़ते जाओ आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। चैप्टर अपना पढ़ लो। आपका टारगेट पूरा चैप्टर भी हो सकता है और आपका टारगेट कुछ पेज भी हो सकते हैं। कुछ बच्चे क्या करते हैं, वो ऐसा करते हैं कि हम रोज के 20 पेज याद करेंगे या रोज के 10 पेज याद करेंगे। तो आप 10 पेज अगर याद करने वाले हैं तो पहले 10 पेज को फास्ट स्पीड में पढ़ लो, और अगर आप पूरा चैप्टर लेकर चलते हैं एक बार में तो पूरा चैप्टर आप एक बार फास्ट स्पीड में रीड कर लो। इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, डोंट ट्राई टू मेमोराइज। आपको इस समय याद नहीं करना है, आपको कोशिश भी नहीं करनी कि मैं याद करूं, आपको बस कहानी की तरह से पढ़ना है। अच्छा ओके ठीक है, ये चल रहा है, ये चल रहा है, आराम से आप उसको रीड करते रहो, बिल्कुल प्यार से रीड करो। आपके दिमाग पर कोई टेंशन नहीं है कि भाई मेरे को इसको याद करना है, कुछ याद नहीं करना आपको, कहानी की तरह से पढ़ना है। ठीक है सर, कहानी की तरह से हमने पढ़ लिया, बहुत मजा आया कहानी पढ़ने में। अब इससे होता क्या है, पूरे के पूरे चैप्टर का ना एक मैप आपके दिमाग में सेट हो जाता है कि अच्छा इस चैप्टर में ये ये पॉइंट हैं, ये वाले कंसेप्ट हैं, उन कंसेप्ट के अंदर ये पॉइंट हैं। ये आप याद करने की कोशिश नहीं भी करोगे ना तो भी याद हो जाएगा। आप एक बात बताओ, जब हम कोई कहानी पढ़ते हैं, कोई भी हम स्टोरी पढ़ते हैं, हम कोई मूवी देखते हैं, क्या हम ये सोचते हैं कि हमें मूवी की कहानी याद रखनी है, हमें मूवी के डायलॉग याद रखने हैं? या हम कोई कहानी पढ़ते हैं तो क्या हमें ये होता है कि हमें उसके करेक्टर्स याद रखने हैं या हमें वो कहानी याद रखनी है? हमें कुछ नहीं होता, हम तो एंटरटेनमेंट के लिए देख रहे होते हैं मूवी, हम तो एंटरटेनमेंट के लिए किताब पढ़ रहे होते हैं। और क्योंकि हमारे दिमाग पे कोई स्ट्रेस नहीं होती, एंटरटेनमेंट के लिए पढ़ रहे होते हैं, हम अपने दिमाग पे जब ये बर्डन डाल देते हैं ना, हमें याद करना है, हमें याद करना है, वो बर्डन हमें फर्स्ट टाइम पढ़ने में प्रेशराइज कर देता है, स्ट्रेस ले आता है। अब आप बताओ, एक मूवी को एक बार में देखने के बाद में क्या आप घर पे आके उसकी स्टोरी बता देते हो या नहीं बता देते? बिल्कुल बता देते हो। क्या आप कोई भी आ, फिल्म देखने के बाद स्टोरी याद कर लेते हो? आप कोई कहानी पढ़ते हो, क्या आपको उसके करेक्टर याद नहीं हो जाते कि रामू ने ये किया था, शामू ने ये किया था? सब याद हो जाता है, जबकि हमने तो याद करने की कोशिश भी नहीं की। तो फिर वो याद क्यों हो गया? क्योंकि स्ट्रेस नहीं है। पढ़ाई क्या है, पढ़ाई के नाम पे ना डे वन से बच्चों के दिमाग पे स्ट्रेस रहती है कि पढ़ाई हवा है, पढ़ाई हवा है। अरे क्या है पढ़ाई, नॉर्मल चीज है, चीजें समझनी है, बात खत्म।
तो सबसे पहले आप फास्ट स्पीड में आराम से पढ़ोगे कि भाई चैप्टर में क्या है, याद करने की कोशिश नहीं करोगे। आप कोशिश नहीं भी करेंगे तो ये जो दिमाग है ये खुद याद करने बैठ जाता है, ये अंदर खाने कब याद कर लेगा आपको पता भी नहीं चलेगा। तो बिना स्ट्रेस के पढ़ना है पहली वाली रीडिंग। तो थ्योरी में पहले सबसे पहले क्या करो, रीडिंग करो पूरे का पूरा चैप्टर फास्ट स्पीड में, और इसमें मेमोराइज करने की कोशिश आप लोग नहीं करेंगे, याद करने की कोशिश नहीं करेंगे। अब हमने पूरा चैप्टर पढ़ लिया, एक हमारे सामने डिजाइन पूरा क्लियर होके आ गया, हाँ भाई ये चैप्टर है, इसके अंदर ये ये पॉइंट है, ये कंसेप्ट है। अब आ जाओ step two, read again same chapter in very slow speed. अब बहुत धीरे धीरे पढ़ना है, अब एक एक चीज को गहराई से समझना है कि अच्छा इस चैप्टर के अंदर है क्या, गहराई में जाना है अब। एंड मेमोराइज, और अब आपको इसे याद करना है कि ये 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 पॉइंट इस ऐसे के अंदर है, रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस की ये ये कंडीशंस होती हैं, इतने दिन में इशू होता है। अब आपको एक एक पॉइंट याद करना है थ्योरी का। तो आप क्या करेंगे, दोबारा से पढ़ेंगे इसको, गहराई में एक एक चीज पढ़ेंगे। अगर एसएम की बात करूं तो आपने प्रोडक्ट लाइफ साइकिल को पहले भागते हुए पढ़ा, अब एक एक पॉइंट पढ़ लें कि इसकी इंट्रोडक्शन स्टेज में क्या होता है, इसकी ग्रोथ स्टेज में क्या होता है, मैच्योरिटी में क्या होता है, डिक्लाइन में क्या होता है, कौन सी फर्म कब इसको ऑप्ट करेगी। तो अब आप क्या करेंगे, दोबारा से रीड करेंगे पूरे चैप्टर को बहुत स्लो स्पीड में। तो पहले फास्ट स्पीड में पढ़ के हमने समझ लिया कि ग्राउंड क्या है। आपको पता है ये क्रिकेटर वगैरह जहां क्रिकेट खेलने जाते हैं, जो आप ये टी ट्वेंटी के वर्ल्ड कप देखते हो, आ, बहुत खुशी हुई इंडिया जीत गया, या आप देखते हो सारे वर्ल्ड कप होते हैं, वो सब होते हैं, ये सब जाके पहले पिच देखते हैं, पूरा ग्राउंड देखते हैं, पूरा आइडिया लगाते हैं। तो ये जब खेलने जाते हैं उससे पहले ये पूरा आइडिया लगा के जाते हैं। तो आपको भी पहले स्टेप में चैप्टर का फास्ट स्पीड में पढ़ के आइडिया लगाना है जो आपके दिमाग में सेट हो जाएगा। फिर आपको उस चैप्टर को बहुत स्लो स्पीड में पढ़ना है और चीजों को मेमोराइज करना है। और आप चैप्टर को पोर्शन में कर सकते हो। जैसे एक चैप्टर मान लो तीस पेज का है, तो दस पे पहले हमने पूरी स्पीड में पूरा का पूरा चैप्टर पढ़ा, उसके बाद में हमने टारगेट रखा हम एक दिन में दस पेज को याद करेंगे, तो दस पेज एक दिन में याद करें, दस पेज उससे अगले दिन में, दस पेज उससे अगले दिन में, तीन दिन में हमारा पूरा चैप्टर खत्म हो गया। इस तरीके से आप इसको स्टेप टू में जाएंगे। स्टेप वन बहुत इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट करने के बाद ना आपको सेकंड का दर्द नहीं होगा। बच्चे क्या करते हैं, सेकंड से स्टार्ट करते हैं, चैप्टर उठाएंगे और उसको याद करना चालू कर देंगे। अरे अभी तुम्हें चैप्टर का ज्ञान ही नहीं है, तुम्हें पूरे चैप्टर का आइडिया ही नहीं है, तो तुम याद कैसे करोगे? तो पहले भगा कर चैप्टर को फास्ट स्पीड में गो थ्रू कर लो कि क्या है चैप्टर के अंदर, फिर सेकंड स्टेप उठाओ और याद करना शुरू कर दो। फिर step three, after completion of chapter, अब हमारा चैप्टर खत्म हो गया है, Write chapter in new notebook. अब आपको किसी नो, एक नई नोटबुक बनानी है और उसमें उस चैप्टर के पॉइंट्स लिखने हैं। जैसे रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस है, या आप एसएम में आ जाओ कि भैया पीएलसी लिख रहे हैं, सोर्ट एनालिसिस लिख रहे हैं, एक्सपीरियंस कर्व लिख रहे हैं, तो उन पॉइंट्स को अब आप लिखना चालू करेंगे, राइटिंग में करेंगे। राइटिंग में बहुत इंपॉर्टेंट है थ्योरी, अगर राइटिंग में नहीं करेंगे एग्जाम में नहीं लिख पाएंगे ना याद रहेगी। राइटिंग से थ्री एक्स याद होता है, थ्री एक्स यानी आप जितना पढ़ के याद करते हैं उसका तीन गुना राइटिंग से आपको याद हो जाता है। तो आप राइटिंग में नई नोटबुक में लिखेंगे और फिर चेक करेंगे राइटिंग के बाद कि आखिर क्या भूल गए, क्या कौन से पॉइंट आप भूले। जैसे पांच पॉइंट हैं, पांच पॉइंट में तीन पॉइंट तो आपको याद हो गए, लेकिन दो पॉइंट आप लिखते टाइम में भूल चुके हो, आपको याद ही नहीं आ रहा। एग्जाम में भी तो यही होता है कि हमने दो तीन पॉइंट लिखे और उसके बाद के दो पॉइंट सर याद ही नहीं आ रहे, हम तो भूल गए उन पॉइंट्स को। तो आपको फिर इन दो पॉइंट्स पे दोबारा से फोकस करना है जो आप भूल गए। तो पूरा चैप्टर पहले फास्ट पढ़िए, फिर पोर्शन में स्लो स्पीड में पढ़िए, फिर उसके पॉइंट्स को राइटिंग में लिखिए। जो जो पॉइंट आप भूल जाएंगे उनको चेक करिए कि हाँ हम ये पॉइंट भूल गए, उन पॉइंट्स पर दोबारा से फोकस करिए। तो उससे आपको पूरा चैप्टर प्रॉपर वे में याद हो जाएगा और एग्जाम में आप एकदम मस्त लिख कर आ पाओगे। तो ये हमारा थ्योरी का रहेगा किस तरह से रिवाइज करें। इसके अलावा इंपॉर्टेंट जो बात है, मंडे टू सैटरडे मान लो आप पढ़ाई कर रहे हो कि भाई मंडे टू सैटरडे आपकी पढ़ाई चल रही है, तो अब आपको ये नहीं करना कि Monday Tuesday Wednesday Thursday Saturday तक पढ़ाई कर रहे हैं, फिर संडे फिर पढ़ाई कर रहे हैं, फिर पढ़ाई कर रहे हैं, फिर पढ़ाई कर रहे हैं। अगर आप पढ़ते ही जाओगे तो आप पिछला सब कुछ भूल जाओगे। तो आपको क्या करना है, मंडे टू सैटरडे तो पढ़ाई करो और संडे जो भी आपने पीछे पढ़ा था, मंडे टू सैटरडे जो भी पढ़ा था आपने, उसको फिर से रिवाइज करो। तो मंडे टू सैटरडे हमारे रिवीजन चल रहा है, हम एक जैसे मान लो हमने दो चैप्टर थ्योरी के कर लिए, तीन चैप्टर न्यूमेरिकल के कर लिए, तो संडे आपको क्या करना है, संडे आपको फिर आगे नहीं बढ़ना है और चैप्टर्स पे, बल्कि जितना आपने पढ़ा था उस पूरे का पूरे छह दिन का रिवीजन आपको संडे को करना है। इससे आप कभी भी कुछ भूलेंगे नहीं। सबसे बड़ी दिक्कत ये आती है ना कि आज मैंने सर जो दो चैप्टर करे, डेढ़ महीने बाद क्या वो मुझे याद रहेंगे? अगर आप हर संडे रिवीजन करते रहोगे तो आपको याद रहेगा। इस रिवीजन में आपको करना क्या है, जैसे मंडे टू सैटरडे आपने पढ़ा, संडे को रिवीजन कर लिया, फिर मंडे टू सैटरडे आपने कुछ और पढ़ा, तो संडे को सिर्फ इसका रिवीजन नहीं करना है, इससे पिछले वाले वीक का भी रिवीजन करना है। यानी आज तक की डेट का जो भी पढ़ा होगा हर संडे उसका रिवीजन हुआ करेगा पूरा, जितना भी पढ़ा है। और इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा आपको, तभी तो डेढ़ दिन में पढ़ाई करके चले जाते हैं बच्चे। इसके अलावा आप हेल्प कहाँ से ले सकते हैं, हेल्प आप अपने दोस्तों से ले सकते हैं, आप व्हाट्सएप पे ग्रुप बना के ज्वाइंट स्टडी कर सकते हैं, और आप यूट्यूब की रिवीजन वीडियो देख सकते हैं, टीचर्स ने बहुत अच्छी डाली हुई है। जैसे हमारा बूस्टर बैच बहुत फेमस है, बूस्टर बैच जो मई में आया था वही सितंबर पे एप्लीकेबल है, उसके नोट्स हमारे Telegram चैनल पर मिल जाएंगे आपको, वहां पर मैंने सारे लिंक डाल दिए हैं। तो यूट्यूब से आप रिवीजन करिए, उसमें हेल्प मिलती है। आपको कोई चैप्टर लग रहा है मेरे को यार याद नहीं आ पा रहा, तो यूट्यूब पे रिवीजन वीडियो से याद कर लीजिए। अच्छा, अगर आपका कोई सब्जेक्ट ऐसा है जैसे अकाउंट में आप बहुत ही ज्यादा वीक हो, आपके जो कंसेप्ट हैं वो वीक हैं, आपके जो न्यूमेरिकल्स हैं वो आपसे बनते ही नहीं है, तो ऐसी सिचुएशन में कोई रिस्क ना लें, बल्कि फास्ट ट्रैक बैच ले लें। सारे टीचर्स के फास्ट ट्रैक बैच सारे सब्जेक्ट्स के अवेलेबल हैं। जिस सब्जेक्ट में आपको लगता है आप कमजोर रह गए हैं उस सब्जेक्ट का फास्ट ट्रैक ले लें, आपको पक्का फायदा हो जाएगा। कॉस्ट एफ एम एस एम के अंदर अगर आपको कहीं भी कोई दिक्कत आती है, जाके आंखें बंद करके हमारा फास्ट ट्रैक ले लीजिए। मुश्किल से 10-12 दिन में आप उसको कंप्लीट कर लेंगे और पूरी कॉस्ट एफ एम एस एम सेट हो जाएगी आपकी। तो आप यूट्यूब की रिवीजन वीडियो से सपोर्ट लीजिए, फास्ट ट्रैक से सपोर्ट लीजिए, और बाकी सब कुछ ओके है और सिर्फ रिवीजन है तो ये न्यूमेरिकल और थ्योरी का जो मैंने पैटर्न बताया है इसको फॉलो करिए और आपका पूरा भला हो जाएगा। हाँ जी, अब देखते हैं बच्चे क्या कह रहे हैं। बस इतनी बात थी, <clears throat> मेरा इतना ही पॉइंट था कि भाई इस तरीके से रिवीजन स्ट्रेटजी आप बना के चलेंगे तो आपको फायदा होगा बहुत ज्यादा। बच्चे कह रहे हैं सर ईजी बना दिए, ये हो गया सर, बिग फैन, मैं आपसे पढ़ा था, अब मैं सीए हूँ। धवल कॉन्ग्रेचुलेशंस बेटा। नवंबर 23 और सितंबर 24 की कॉस्ट में कोई चेंज है क्या? कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग हट गया है बस, और कोई चेंज नहीं है। <clears throat> और एफ एम एस एम की क्लास चल रही है, एक महीना लगेगा राइजिंग स्टार, कोई दिक्कत नहीं है। सर बूस्टर, बूस्टर बेटा जो अवेलेबल है वही चलेगा। और, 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 और जैन 25 के लिए कब वीडियो आएगी? जैन 25 के लिए नवंबर में आएंगी वीडियो जी, जैन 25 के लिए नवंबर में आ जाएंगी। Okay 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 sir, your fast track is better than, कोई बात नहीं। और, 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 और दिस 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 ठीक है। Thank you sir, I scored exemption in costing and clear the group sir, also happy Guru Purnima, God bless you बेटा। ठीक है, तो ये मेरा एक गाइडेंस था जो मैंने अपनी तरफ से दिया है। मुझे लगता है ये बेस्ट रिवीजन स्ट्रेटजी रहेगी, आप इसको फॉलो करिए, आपको फायदा होगा। बाकी बीच में कोई भी आपके कोई पॉइंट्स आते हैं, कुछ आते हैं, आप कमेंट सेक्शन में दे दीजिएगा, हम वीडियो बनाकर उस पर डाल दिया करेंगे। आरटीपी बहुत जल्दी मैं अपलोड कर दूंगा, 2-3 दिन के अंदर आरटीपी अपलोड कर दूंगा। आ गई है, मुझे पता है, मैंने देखी नहीं है लेकिन अभी तो 2-3 दिन के अंदर आपकी आरटीपी भी अपलोड हो जाएगी। हाँ जी, एक बच्चा कह रहा है कि सर केस स्टडी एमसीक्यू की जो न्यूमेरिकल्स होते हैं वो कैसे बनते हैं। देखिए आईसीएआई ने कहा है कि जो स्टडी मटेरियल के अंदर क्वेश्चन है हम उन्हीं के सिमिलर केस स्टडी वाले क्वेश्चन अब बनाएंगे। आ, जैसे लास्ट अटेम्प्ट था आपका मई में, उसमें एफएम का बहुत घुमा फिरा के दिया था, इस तरीके का अब नहीं आएगा, सिंपल आएगा। और केस स्टडी एमसीक्यू की प्रैक्टिस आप कितनी भी कर लो, एग्जाम में नया एमसीक्यू बन के बना के देंगे, वो फिगर्स अलग होंगी, चीजें अलग होंगी। तो जो आपका सिलेबस है उसके न्यूमेरिकल्स करिए, उसके न्यूमेरिकल्स और कंसेप्ट स्ट्रॉन्ग है तो केस सिनेरियो वाला आपसे ऑटोमेटिकली बन जाएगा, उसमें कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। तो मुझे लगता है कि मेरी बात पूरी हो गई है और आप लोगों का समय इस समय पे कीमती है। तो यही था मेरा पूरा कि रिवीजन स्ट्रेटजी कैसे फॉलो करें, और कनेक्टेड रहिए। ओके जी, सभी को टाटा बाय बाय।